Bollywood cafe आज एक्सप्लेन कर रहा एक स्पेनिश मूवी। इस मूवी में बाप और बेटे को एक ही लेडी से प्यार हो जाता है और इस प्यार के चक्कर में बेटा कुछ इस तरह से फंसता है जैसे आगे कुआ पीछे खाई, दोनों तरफ़ आफत आई। साइमन नाम का लड़का अपनी गर्लफ्रेंड के साथ अपने पेरेंट्स से दूर रहता है। साइमन और उसकी गर्लफ्रेंड फेबिन एक कार्टून आर्टिस्ट हैं और ये आर्टिस्ट नेचर की वजह से अपनी फैमिली से दूर रहते हैं क्योंकि इनकी फैमिली में सब के सब डॉक्टर्स हैं। आज साइमन के फादर का सिक्सटियथ बर्थडे है, इसलिए साइमन चाहता है कि वो अपनी गर्लफ्रेंड को अपने पेरेंट्स से मिलाएँ। इसलिए साइमन अपनी गर्लफ्रेंड फेबिन को लेके छह महीने बाद में अपने पेरेंट्स से मिलने जा रहा है। अपने डैड के बर्थडे पर वो अपने डैड और मॉम से मिलता है और वो देखता है कि उसकी फैमिली के बहुत सारे मेंबर वहाँ पे आए हुए हैं, लेकिन साइमन की नज़र एक लेडी पे जाती है जिसको वो पहचान नहीं पाता। थोड़ी देर बाद में जब उस लेडी को वो अपने फादर के साथ इन्वॉल्व देखता है तो वो पूछता है कि ये कौन है, तो उसको पता चलता है कि ये लेडी उसके डॉक्टर फादर की सेक्रेटरी है। दरअसल साइमन के डैड एक साइकेट्रिस्ट है और ये लेडी उनकी नई सेक्रेटरी है। साइमन के डैड की इन हरकतों के बारे में उनकी फैमिली को कोई प्रॉब्लम नहीं था कि साइमन के डैड अपने पेशेंट्स के साथ अफेयर रखते हैं और पुराने पेशेंट्स को ही अपनी सेक्रेटरी में बदल देते हैं और उनसे अफेयर्स चलाते हैं। साइमन की मॉम को इस बात से बहुत हर्ट होता था कि शादीशुदा होने के बावजूद भी उसका हस्बैंड अपने पेशेंट्स और अपनी सेक्रेटरी से अफेयर रखता है, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि वो खुद साइमन के डैड डॉक्टर कार्ल के नीचे काम करती हैं। इसलिए साइमन की मॉम को मन मार के भी साइमन के डैड के साथ रहना पड़ता है। वो अपनी शादी को बचाने की कोशिश करती है। साइमन की मॉम साइमन को बताती हैं कि मेरी शादी टूटने के कगार पे है, तुम्हारे डैड ने एक नई सेक्रेटरी रखी है और इस सेक्रेटरी का नाम है सोनिया। अब वो सोनिया के साथ हॉलिडे पे जा रहे हैं तो मेरी शादी टूटना डेफिनेट है क्योंकि ये सोनिया तुम्हारे डैड से शादी करके रहेगी। तो साइमन अपनी मॉम को कहता है कि इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। वो कहती हैं कि क्लिनिक में तुम मेरा काम करना तो मैं फ्री हो जाऊंगी और तुम्हारे डैड के साथ हॉलिडे पे मैं चली जाऊंगी ताकि मैं अपनी शादी को बचा सकूं। अब साइमन को अपनी माँ पे काफी तरस आता है और वो अपने डैड के क्लिनिक में काम करने के लिए तैयार हो जाता है ताकि उसके मॉम डैड की शादी बच सके। अब साइमन के डैड बिना मन से ही सही लेकिन अपनी वाइफ को हॉलिडे पर ले जाने के लिए राजी हो जाते हैं और अपनी सेक्रेटरी सोनिया को साइमन के साथ काम करने के लिए कुछ दिन अकेला छोड़ देते हैं। इन दोनों के चले जाने के बाद में साइमन के डैड डॉक्टर कार्ल की सेक्रेटरी सोनिया साइमन को कहती हैं कि अगर तुम नहीं आए होते, अगर तुमने अपनी मदर का काम अपने हाथ में नहीं लिया होता तो तुम्हारे डैड के साथ मैं हॉलिडे पे जाती और हमारा रिलेशनशिप थोड़ा स्ट्रांग हो जाता। तुम हमारे बीच में क्यों कूद पड़े हो? इस बात पे साइमन कहता है कि तुम मेरे डैड की हरकतों को नहीं जानती हो क्या? उनके पास्ट रिलेशनशिप के बारे में तुम्हें पता नहीं है क्या? उनकी बहुत सारी गर्लफ्रेंड्स रह चुकी हैं और उनकी ये आदत है। सोनिया कुछ देर सोचती हैं और साइमन को घर के अंदर आके कहती हैं कि तुम्हें हमारे रिलेशनशिप के बारे में कुछ नहीं पता है। तुम्हारे फादर और मैं काफ़ी गहरे रिलेशनशिप में हैं। तुम अपने आइडियाज़ अपने पास में ही रखो। साइमन को अब लगा कि सच में ही सोनिया उसके डैड से काफ़ी क्लोज रिलेशनशिप में है और वो निराश होके वहाँ से चला जाता है। अगले दिन साइमन सोनिया को नीचे किसी से बातें करते हुए सुनता है और सोनिया कह रही है कि देखो तुम्हारी तो एक फैमिली है, तुम्हारे तो बच्चे भी हैं, मेरे पास कुछ नहीं है, मेरा टाइम वेस्ट मत करो। साइमन को पता था कि उसके डैड हॉलिडे पे जाने के बावजूद भी सोनिया से बातें कर रहे हैं। साइमन और सोनिया को यहाँ पर ये काम दिया गया था कि उसके डैड की जितनी भी वीडियो क्लिप्स, कैसेट्स जिसमें उसके इंटरव्यूज़ और लेक्चर्स थे, उन लेक्चर्स को टेक्स्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना था, जो कि काफ़ी बोरिंग काम था। लेक्चर को सुन के उनके टेक्स्ट लिखना साइमन के साथ साथ सोनिया को भी काफ़ी बोरिंग लगता था। सोनिया इमोशनल होके साइमन को कहती हैं कि तुम्हारे डैड मुझे अपनी गर्लफ्रेंड मानते हैं, वो ओपनली मुझे प्यार का इजहार करते हैं और मुझे यहाँ पे अकेला छोड़ के तुम्हारी मॉम के साथ हॉलिडे पर चले गए हैं और वो थोड़ा इमोशनल हो जाती हैं और रोने लगती हैं, क्योंकि वो लाइफ में सेटल्ड नहीं थी, उसको भी एक फैमिली चाहिए थी जो वो साइमन के डैड के साथ हॉलिडे पर जाकर उससे शादी करके बनाने वाली थी, लेकिन साइमन के आ जाने की वजह से अब उसका प्लान चौपट हो गया है। साइमन को भी लगा कि उसके डैड कर तो गलत ही रहे हैं, तो साइमन सोनिया को कंसोल करने की कोशिश करता है और उसको टिश्यू पेपर देता है। सोनिया साइमन के गले लगे ज़ोर ज़ोर से रोने लगती हैं और काफ़ी इमोशनल हो जाती हैं। वो इतनी ज़्यादा इमोशनल हो गई हैं कि अब वो साइमन को इमोशनल आउटब्रस्ट में किस करने लगी हैं, लेकिन जल्दी इन दोनों को रियलाइज़ हो जाता है कि ये दोनों क्या कर रहे हैं और अब साइमन यहाँ से दूर हट जाता है और बाहर जाके ये सोचने लगता है कि वो ये क्या कर रहा है। उसकी मॉम ने उसको यहाँ पर काम करने के लिए इसलिए रखा कि वो सोनिया को उसके डैड से दूर रख सके, लेकिन अब वो खुद सोनिया के क्लोज हो रहा है। वो अपनी फैमिली के कॉम्प्लेक्स नेटवर्क में अब फंसता ही जा रहा है, क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड उसको कहती है कि हमारा कार्टून फेस्टिवल दो हफ़्ते बाद में ही है, तुम कौन सा काम लेके बैठ गए हो, हम आर्टिस्ट हैं और हमें हमारा काम करना चाहिए। अब साइमन अपनी गर्लफ्रेंड और अपने माँ को किए हुए वादे के बीच में कुछ ऐसा फंसा कि ना तो वो अपनी गर्लफ्रेंड को छोड़ सकता है और ना ही अपने माँ के किए हुए वादे को तोड़ सकता है। अगले दिन साइमन सोनिया को जाके सॉरी बोलता है कि कल जो भी हुआ वो नहीं होना चाहिए, लेकिन सोनिया बड़े आराम से अपना सिर हिला के बोलती है कि ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, जैसे सोनिया के लिए ये एक नॉर्मल सी बात हो। तो साइमन कहता है कि इसके बारे में मेरे डैड को मत बताना। तो सोनिया कहती है कि मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि मैं तुम्हारे पीछे किसी लड़के के साथ इंगेज्ड हूँ, लेकिन ये नहीं बताया कि वो लड़का तुम हो। मैंने इसलिए बताया कि उनका हॉलिडे खराब हो जाए। साइमन को भी लगा कि कहाँ फंस गए यार। तो वो सोनिया के जाने के बाद में सोनिया के बारे में और जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश करने लगा, क्योंकि सोनिया उसके डैड की एक्स पेशेंट थी, इसलिए वो सोनिया की फ़ाइल निकालता है और वो पढ़ता है कि सोनिया सुसाइडल टेंडेंसी की पेशेंट थी, जिसका ट्रीटमेंट उसके डैड ने किया था, और वो सोनिया की पूरी फ़ाइल पढ़ लेता है। अगले दिन ये बात सोनिया को पता चल जाती है कि उसकी पेशेंट वाली फ़ाइल, जो कि डॉक्टर और पेशेंट के बीच में कॉन्फिडेंशियल होती है, वो साइमन ने पढ़ ली है। अब सोनिया अपनी फ़ाइल ढूंढ रही है। वो नहीं चाहती थी कि उसकी सुसाइडल टेंडेंसी के बारे में कोई और जाने। वो साइमन को कहती है कि तुम मेरी फ़ाइल मुझे दे दो। साइमन उसको फ़ाइल निकाल के दे देता है। सोनिया इमोशनली रोते हुए कहती है कि तुम्हें हमारी प्राइवेट इंफॉर्मेशन नहीं पढ़नी चाहिए थी। तुम्हारे इस बिहेवियर की वजह से मैं तुम्हारे ऊपर केस कर सकती हूँ। सोनिया साइमन को अपनी फ़ाइल देना नहीं चाहती, लेकिन साइमन उस फ़ाइल को खींचता है तो सोनिया उसकी तरफ़ मुड़ जाती है और सोनिया फिर से एक बार साइमन को किस करने लग जाती है और इस बार साइमन भी अपने आप को नहीं रोक पाता और वो भी सोनिया के साथ इन्वॉल्व हो जाता है। कुछ मोमेंट्स के बाद में सोनिया साइमन को कहती है कि यहाँ पे कोई आ जाएगा, हम नीचे चलते हैं। सोनिया नीचे जाने के लिए दरवाज़ा खोलती हैं तो वो देखती हैं कि, कि क्लिनिक में दूसरे काम करने वाले लोग आए हैं और वो सोनिया को कुछ इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। साइमन अपने आप को अंदर के रूम के दरवाजे के पीछे छुपा लेता है। इन लोगों के जाने के बाद में सोनिया और साइमन दोनों नीचे के रूम में चले जाते हैं। साइमन को समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे, वो जो कर रहा है वो सही है या गलत है। उसकी मॉम ने उसके डैड को सोनिया से दूर रखने के लिए ये सब करने को कहा था, लेकिन अब वो खुद सोनिया के अट्रैक्शन में ऐसा फंसा है कि वो चाह कर भी अब यहाँ से जा नहीं सकता। साइमन सोनिया के साथ थोड़ी देर बैठ के बाहर के कमरे में बात करना चाहता है, लेकिन सोनिया को कुछ ज़्यादा ही जल्दबाजी थी। वो अंदर वाले रूम में जाके साइमन को अपनी तरफ़ अट्रैक्ट करती हैं और इन दोनों के बीच में एक पैशनेट लव मोमेंट बन जाता है। इंटीमेट होने के बाद में सोनिया साइमन को कहती है कि तुम्हें मैं घर छोड़ दूँगी, तुम मेरे साथ चलो। साइमन उसके साथ कार में जाता है और सोनिया उसको अपने घर के पास छोड़ देती है। सोनिया साइमन को कहती है कि कभी मेरे घर पर भी आओ। साइमन उसको किस करते हुए कहता है कि मैं ज़रूर टाइम निकाल के मैं तुम्हारे घर पे आऊँगा। फिर सोनिया वहाँ से चली जाती है। अब साइमन अपने घर की तरफ़ जा रहा है तो वो देखता है कि उसकी गर्लफ्रेंड उसके किसी फ्रेंड आर्टिस्ट के साथ बैठी है और शायद लंच के लिए आई है। वो उसको पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? तो वो कहती है कि मैं कॉमेडी फेस्टिवल की तैयारी कर रही हूँ। तुम तो अपने मॉम और डैड के काम में बिज़ी हो। मुझे किसी का तो साथ चाहिए ना। फिर भी साइमन की गर्लफ्रेंड फैबिन साइमन को किस करती हैं और वो कहती हैं कि तुम जल्दी से वापस काम पे लौट आओ। लेकिन साइमन को अब ऐसा लगने लगा कि उसकी गर्लफ्रेंड फैबिन का अफेयर उसके फ्रेंड के साथ चलने लगा है और उसके मन के अंदर शक का बीज पैदा हो गया है। तो साइमन इन दोनों का पीछा करता है और वो देखता है कि उसकी गर्लफ्रेंड उसके नए आर्टिस्ट फ्रेंड के साथ कार्टून फेस्टिवल की तैयारी में पूरी तरह से जुटी हुई है। साइमन फैबिन को कहता है कि तुम तो बड़ी जल्दी बदल गई, तुमने तो अपना फ्रेंड बहुत जल्दी बदल दिया। तो वो कहती है कि दो हफ़्ते के अंदर अंदर कार्टून फेस्टिवल स्टार्ट होने वाला है, मुझे कोई तो चाहिए था जिसके साथ मैं इस फेस्टिवल की तैयारी कर सकूँ, क्योंकि मैं काफ़ी महीनों से इस फेस्टिवल की तैयारी कर रही हूँ। तुम तो अपने मॉम डैड के काम में बिज़ी हो गए हो, मुझे किसी का तो साथ चाहिए ना। साइमन अपनी गर्लफ्रेंड को छोड़ना नहीं चाहता। अभी उसकी मॉम का फ़ोन आता है और वो कहती है कि प्लीज़ थोड़े दिन तक और मैनेज कर लेना, हम यहाँ पर दोनों अच्छे से हॉलिडे एंजॉय कर रहे हैं, प्लीज़ मेरे लिए तुम काम मत छोड़ना। अब साइमन पूरी तरह से कंफ्यूज था कि वो करे तो क्या करे। साइमन उसी रात अपनी गर्लफ्रेंड के साथ नाइट क्लब में जाता है, जहाँ पर ये दोनों काफ़ी इंजॉय करते हैं, लेकिन साइमन के मन में उथल पुथल मची हुई थी और काफ़ी देर सोचने के बाद में ये डिसाइड करता है कि वो अपनी गर्लफ्रेंड को सोनिया के साथ हुए रिलेशन के बारे में बता देगा और वो फाइनली अपनी गर्लफ्रेंड को कहता है कि वो सोनिया के साथ इंटीमेट हुआ था। ये सुन के फैबिन को बहुत बड़ा धक्का लगा और फिर वो वहाँ से चली जाती हैं। थोड़ी देर बाद में साइमन को सोनिया का मैसेज आता है कि आज सैटरडे है, अगर तुम फ्री हो तो तुम मेरे घर पे आ सकते हो। साइमन अब सोनिया के घर पे चला जाता है। वो देखता है कि सोनिया अकेली फ्लैट में रह रही है। वो सोनिया के पास जाता है और थोड़ी बातें करने के बाद में ये दोनों किस करने लगते हैं और इंटीमेट होते हैं। सोनिया साइमन को डिनर सर्व करती हैं। डिनर टेबल पर ये दोनों एक दूसरे से काफ़ी बातें करते हैं, जिसकी वजह से ये काफ़ी क्लोज आ जाते हैं। अगले दिन सुबह जब साइमन उठता है तो वो देखता है कि सोनिया मार्केट से कुछ लेने के लिए जा चुकी है और वो देखता है कि उस फ्लैट में उसके डैड और उसकी गर्लफ्रेंड सोनिया की एक तस्वीर रखी हुई है। उसको ये समझ में आ जाता है कि ये फ्लैट उसके डैड ने ही सोनिया को दिया है। तभी वो देखता है कि उसके डैड हॉलिडे एंजॉय करके वापस आ चुके हैं। उसके डैड सोनिया के घर में साइमन को देख के थोड़े शौक हो जाते हैं। तो वो साइमन को पूछते हैं कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? पर साइमन उल्टा अपने डैड से पूछता है कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं? तो उसका डैड उसको बताता है कि ये मेरा ही फ्लैट है और मैं यहाँ पे एक बुक लेने आया हूँ। वो कहते हैं कि क्या तुम्हें पता है कि सोनिया को एक बेबी चाहिए? सोनिया मेरे साथ इसलिए रिलेशन में है कि उसको एक बेबी चाहिए। और वो कहता है कि मेरी तो ऑलरेडी वैसेक्टोमी हो चुकी है, मेरी नसबंदी हो चुकी है, मैं सोनिया को बेबी नहीं दे सकता, मैं तो सिर्फ़ उसके साथ ऐसे ही रिलेशनशिप में हूँ। तभी हम देखते हैं कि सोनिया मार्केट से वापस आ चुकी है। साइमन के डैड सोनिया से बात करना चाहते हैं, लेकिन सोनिया इस वजह से दुखी थी कि उसके डैड उसको हॉलिडे पे लेके नहीं गए और वो उसके डैड के सामने ही साइमन को किस करती हैं और पूछती हैं कि बेबी तुम्हें अच्छे से नींद आई क्या? सिर्फ़ साइमन के डैड को जलाना चाहती थी और इसके बाद में साइमन के चेहरे पे एक अजीब सी मुस्कान आ जाती है। साइमन का डैड थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है और वो कहता है कि मेरे लिए तुम दोनों का रिलेशन कोई बड़ी बात नहीं है, मैं तो दूसरी गर्लफ्रेंड बना लूँगा, लेकिन प्लीज़ तुम अपनी मॉम को समझा देना कि तुम सोनिया के साथ रिलेशनशिप में हो। ये कह के साइमन का डैड वहाँ से चला जाता है। साइमन अपनी मॉम को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी मॉम ये मानने को तैयार नहीं थी कि उसका बेटा भी उसकी सौतन के प्यार में पड़ गया है। अब दोनों माँ बेटे मिलके यहाँ पे रोने लगते हैं, लेकिन अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत, पानी तो कुछ बचा नहीं, हाथ में आ गई रेत। कुछ दिनों के बाद में सोनिया एक बेबी को जन्म देती है, जो कि साइमन का होता है, क्योंकि साइमन के डैड तो ऑलरेडी वैसेक्टोमी करवा चुके थे। सोनिया को हमेशा से एक बेबी चाहिए था, उसको फ्लैट तो साइमन के डैड ने दे ही दिया था, अब उसको एक बेबी भी मिल गया है और प्यार करने के लिए अब साइमन तो है ही। तो वो सोच रही है कि उसको एक कंप्लीट फैमिली मिल चुकी है। वो डॉक्टर कार्ल के यहीं पे काम करती रहेगी। वो अपना बेबी साइमन के हाथ में देती है। साइमन उसको देख के थोड़ी देर के लिए खुश होता है, लेकिन वो अभी फुल्ली कंफ्यूज है कि उसकी लाइफ के साथ हुआ क्या। उसकी लाइफ जो एक साल पहले अपनी गर्लफ्रेंड के साथ वेल सेटल थी, वो अपनी फैमिली नेटवर्क में कुछ ऐसा फंसा कि आगे कुआँ पीछे खाई, दोनों तरफ़ आफत आई। और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। मूवी का एक्सप्लेनेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and thank you for watching.